नमस्कार, आप देख रहे हैं Special Coverage News और मैं हूं आपके साथ शिव कुमार मिश्रा। अब एक खबर बंगाल हाई कोर्ट से एक बड़ी खबर आ रही है, जहां तेईस हजार से अधिक शिक्षकों को अपनी नौकरी से हाथ धोना पड़ा है। पश्चिम बंगाल शिक्षक भर्ती घोटाले में ममता सरकार को हाई कोर्ट से बड़ा झटका लगा है, जहां तेईस हजार सात सौ तिरपन टीचर्स की भर्ती को रद्द करना पड़ा है। इस भर्ती रद्द होने तक ही भर्ती सीमित नहीं रही, इस भर्ती में शामिल सभी तेईस हजार सात सौ तिरपन टीचर्स को इस दौरान जो आठ वर्ष वेतन लिया है वो वेतन भी वापस करना पड़ेगा। टीचरों के लिए ये दोहरी मुसीबत है, आठ वर्ष तक जो वेतन पाए थे वो वेतन भी वापस करना पड़ेगा। आखिर कोर्ट में बैठे हुए ये जजेस किस हिसाब से फैसला देते हैं टीचर्स नियुक्ति में? टीचर्स नियुक्ति घोटाला था, घोटाले वालों को सजा होनी चाहिए, घोटाले वालों को जेल भेजा जाना चाहिए, लेकिन जिस अध्यापक ने आठ वर्ष तक स्कूलों में, संस्थानों में शिक्षण का कार्य किया, शिक्षा दी, अब उसे उन आठ वर्षों की दौरान ली गई सैलरी भी वापस करनी पड़ेगी। ये फैसला बड़ा सख्त है। हालांकि Mamata Banerjee ने कहा है कि हम इस फैसले को लेकर सुप्रीम कोर्ट जाएंगे। क्या है पूरा मामला अब हम आपको डिटेल में बताएंगे। पश्चिम बंगाल की ममता सरकार को शिक्षक भर्ती घोटाला मामले में बड़ा झटका लगा है। कोलकाता हाई कोर्ट ने पश्चिम बंगाल स्कूल सेवा आयोग पैनल द्वारा की गई स्कूल शिक्षक भर्ती रद्द कर दी है, जिसके बाद तेईस हजार सात सौ तिरपन शिक्षकों को अपनी नौकरी से हाथ धोना पड़ा है। ममता सरकार को हाईकोर्ट से यह तेईस हजार सात सौ तिरपन नौकरियां रद्द करने का आदेश है। शिक्षा भर्ती घोटाले मामले पर कोर्ट ने आज अपना फैसला सुनाया है। शिक्षक भर्ती घोटाला मामले में पश्चिम बंगाल की ममता सरकार को हाई कोर्ट से बड़ा झटका लगा है। कलकत्ता हाई कोर्ट ने इस मामले में तेईस हजार सात सौ तिरपन शिक्षकों की नौकरियां रद्द करने का आदेश जारी कर दिया है। हाई कोर्ट के इस आदेश के बाद इन सभी शिक्षकों को चार हफ्ते में, महज एक महीने में वेतन भी वापस करना होगा। इन सभी टीचर्स को माय ब्याज के साथ ही वेतन, वेतन वापस लौटाना होगा।
न्यायमूर्ति देवांशु बसाक और न्यायमूर्ति मोहम्मद सब्बार राशिदी की खंडपीठ ने केंद्रीय अन्वेषण ब्यूरो सीबीआई को नियुक्त प्रक्रिया के संबंध में और जांच करने तथा तीन महीनों में एक रिपोर्ट सौंपने का निर्देश दिया है। पीठ ने पश्चिम बंगाल विद्यालय सेवा आयोग को नई नियुक्ति प्रक्रिया शुरू करने का निर्देश भी दिया है। हाईकोर्ट ने 2016 में जिन शिक्षकों को नौकरियां मिली थी उनके खिलाफ ये आदेश जारी किए हैं। हाईकोर्ट के आदेश के बाद चुनावी मामलों में बवाल देखने को मिल सकता है। ये सभी टीचर सड़कों पर उतर सकते हैं। ये सच सभी शिक्षक चुनाव के इस माहौल में सड़कों पर आंदोलन करते हुए दिखाई दिए जा सकते हैं। बता दें कि शिक्षक भर्ती घोटाले में पूर्व शिक्षा मंत्री पार्थ चटर्जी, कई तृणमूल पदाधिकारियों के साथ ही राज्य शिक्षा विभाग के कई अधिकारी जेल जा चुके हैं। इस घोटाले को लेकर कोलकाता हाईकोर्ट में कई याचिकाएं दाखिल हुई थी। याचिका का आरोप था कि जिन उम्मीदवारों के नंबर कम थे उन्हें मेरिट लिस्ट में ऊपर स्थान मिला था। इतना ही नहीं, कुछ शिकायतें ऐसी भी थी जिनमें कहा गया कि कुछ उम्मीदवारों को मेरिट लिस्ट में नाम न होने पर भी नौकरी दे दी गई थी। ईडी और सीबीआई इस केस की जांच कर रही थी। कोलकाता हाईकोर्ट के आदेश के बाद ईडी और सीबीआई दोनों कथित अनियमितताओं की जांच कर रही हैं। यह घोटाला 2014 का है और साल 2016 में इसकी प्रक्रिया शुरू हुई थी। तत्कालीन शिक्षा मंत्री पार्थ चटर्जी थे। हाई कोर्ट में दायर याचिका में दावा किया गया था इस भर्ती घोटाले में कुछ ऐसे भी उम्मीदवारों को नौकरी दी गई जिन्होंने टीईटी यानी टेट परीक्षा ही पास नहीं की थी, जबकि राज्य में शिक्षक भर्ती के लिए टेट की परीक्षा पास होना अनिवार्य है। इसी तरह से राज्य में साल 2016 में एसएससी द्वारा ग्रुप डी की 13,000 भर्ती के मामले में भी शिकायतें मिली थी, जिनकी जांच आज तक जारी है। क्या दोष था इन शिक्षकों का? तेईस हजार सात सौ तिरपन शिक्षक आज घर से बेघर कोर्ट के एक आदेश से हो गए। और इतना ही नहीं, मैं ब्याज के ये मानदेय यानी जो वेतन पाया है वो देना पड़ेगा, और मैं ब्याज के ये वेतन आठ वर्ष का बहुत ज्यादा एक एक करोड़ रुपया बैठेगा। एक एक करोड़ रुपया ये शिक्षक कहां से लौटाएंगे, कैसे लौटाएंगे? और आज बेघर हो गए हैं। हालांकि Mamata Banerjee ने अपनी बात कहते हुए कहा है कि मैं यहां हार मानने वाली नहीं हूं, सुप्रीम कोर्ट का दरवाजा खटखटाने की बात कही है। नियुक्ति में धांधली हुई, क्या सभी नियुक्ति या धांधली से हुई है? एक भी नियुक्ति अगर ईमानदारी से हुई तो उसकी नौकरी क्यों जानी चाहिए? नौकरी गई तो गई, उसे अपनी सौराई सैलरी लौटाने के लिए बाध्य क्यों किया जाना चाहिए? क्या बिन श्रम कराए सैलरी दी जा रही थी? सैलरी लौटाने का फैसला अदालत दे रही है। तो आज ये बड़ी ही जनक विषय है और आज इस पर सवाल खड़े हो रहे हैं कि आखिर शिक्षा विभाग को मजाक का पात्र क्यों बना रखा है? ये सब बातें आप बड़ी सोचनी है और देखना होगा कि इसका परिणाम क्या होगा। लेकिन फिलहाल सत्ताईस हजार सात सौ तिरपन शिक्षक घर से बेघर हो गए हैं और सबसे बड़ी है इनके सामने कि ये शिक्षक अब ये बड़ा मानदेय जो बड़ी रकम होगी, एक एक शिक्षक को एक एक करोड़ रुपया लौटाना पड़ेगा। ये एक बड़ी बुरी उनके लिए खबर है। नौकरी जाने के बाद वो हाई कोर्ट जाते, अपनी नौकरी बहाल कराते, लेकिन अब आज की तारीख में उन्हें मानदेय यानी वेतन लौटाने का जो आदेश जारी हुआ है वो भी माए ब्याज के, तो कैसे ये शिक्षक लौटाएंगे? क्या इन शिक्षकों को जो आठ वर्ष इन्होंने श्रम किया उसके एवज में सरकार क्या देगी, कोर्ट क्या देगा? ये सब बड़े सवाल बने हुए हैं। आखिर इन शिक्षकों को लेकर क्या कोर्ट ने कोई राहत दी और नहीं दी तो क्यों नहीं दी? ऐसे में अगर ये सब चर्चाएं चलती रहेंगी, ये बातचीतें चलती रहेंगी, तो आगे कैसे शिक्षा विभाग का काम होगा? कोर्ट का ये डिसीजन आने से लोकसभा चुनाव पर भी असर पड़ेगा। ये शिक्षक सड़कों पर उतरेंगे। हालांकि Mamata Banerjee पहले ही मैदान में आ गई हैं और उन्होंने कहा है कि इस पूरे आदेश के खिलाफ हम सुप्रीम कोर्ट जाएंगे, हमारी सरकार सुप्रीम कोर्ट में शिक्षकों का पक्ष रखेगी। और आठ वर्ष तक इन्होंने श्रम किया है, इनसे सैलरी कैसे वसूल की जाएगी, कोर्ट किस आदेश के तहत इनसे सैलरी वसूल करना चाहता है, उन्होंने कई बड़े बिंदु अपनी बात में कहे हैं। और मुझे लगता है कि ऐसा ही मुख्यमंत्री का रवैया होना चाहिए। जब शिक्षक कोई उसका बर्खास्तगी करने का कोर्ट का आर्डर होता है तो उस आर्डर के खिलाफ बड़ी ताकत से सरकार को खड़े हो जाना चाहिए, सरकार को सवाल करने चाहिए कि आखिर क्यों ऐसा हो रहा है। और ऐसे मुद्दों पर जो सरकारें सवाल नहीं करती हैं तो वही उत्तर प्रदेश के शिक्षा मित्रों जैसा हाल हो जाता है। आज सरकार ने बहुत सटीक तरीके से पक्ष रखा होता तो उत्तर प्रदेश का डेढ़ लाख Shikshamitra घर से बेघर नहीं हुआ होता। सरकार ने सुप्रीम कोर्ट तक अपनी बात बड़ी मेहनत और ताकीदी से रखी होती और उसमें कहा होता कि ये सभी वेल क्वालिफाइड यानी हमारे पास जो Shikshamitra हैं, एक अच्छे बीस वर्ष के या पंद्रह वर्ष के अनुभवशील शिक्षक हैं और अनुभव से ही शिक्षा की गति अच्छी होती है और अनुभवशील शिक्षक को शिक्षा विभाग में रखना एक अनिवार्य नियम भी होना चाहिए। अगर वो दस वर्ष का अनुभव रखता है तो उसे उसी हिसाब से, जैसे राजस्थान सरकार ने जिन शिक्षकों का 10 वर्ष का अनुभव था उन्हें उनतीस हजार नौ सौ रुपया पर नियमित किया और जिनके 20 वर्ष का अनुभव था उन्हें अट्ठावन हजार कुछ रुपया पर नियमित किया है। ऐसी सरकारों से अन्य प्रदेशों की सरकारों को भी सीख लेनी चाहिए कि ये आखिर आपके कर्मचारी है, वो चाहे Shikshamitra हो, Anudeshak हो, या फिर बंगाल के शिक्षक हों, या फिर बिहार के वो अतिथि शिक्षक हों जिन्हें 1 लाख बीते दिनों नीतीश सरकार ने घर से बेदखल कर दिया। ऐसे में यह सवाल बनता है कि आखिर रोजगार ना दे सको तो रोजगार लेने की परंपरा तो कायम मत कीजिए। जिन लोगों का रोजगार मिल चुका है उनका रोजगार तो बचा रहने दीजिए। ये परंपराएं सरकार को आगे बढ़ानी होंगी। और इसी के साथ एक शिक्षकों को ये बड़ा झटका है और ये माह अप्रैल के महीने में दोहरा झटका है, जहां बिहार में 1 लाख अतिथि शिक्षक घर से बेघर किए गए थे, तो अब बंगाल में कोर्ट के माध्यम से तेईस हजार आठ सौ तिरपन शिक्षकों के आज सेवाएं रद्द कर दी गई हैं। और सेवा रद्द करने के साथ ही कोर्ट ने एक फरमान जारी किया है कि इन शिक्षकों को 8 वर्ष में जो वेतन मिला है वो मय ब्याज के सरकार के खजाने में जमा करना होगा। ये अपने आप में एक अद्भुत आदेश है कि 8 वर्ष क्या इन शिक्षकों ने शिक्षण कार्य नहीं किया, और किया तो इन्हें उसके एवज में क्या मिला? तिरस्कार, आज उनके खिलाफ आदेश, ये सब बातें बेहद सोचने वाली हैं। पूरे प्रदेश के नहीं पूरे देश के शिक्षकों को इस बात पर सवाल करना खड़ा करना चाहिए कि आखिर किसी भी वजह से इनकी शिक्षकों की नौकरी जाती है तो उसके लिए शिक्षक क्यों जिम्मेदार? 8 वर्ष नौकरी करने के बाद जिस व्यक्ति को उस समय 24 या 25 वर्ष की आयु में ये सेवा मिली होगी, आज वो 33 या 35 वर्ष की उम्र में आ चुका है, वो कहीं अब और भी शिक्षक या किसी तरीके की नौकरी के काबिल नहीं बचा है और आज वो बेघर हो जाएगा। हालांकि सरकार सुप्रीम कोर्ट जा रही है, ये शिक्षक भी सुप्रीम कोर्ट जाएंगे, ऐसे ही ये नौकरी नहीं छोड़ देंगे। लेकिन फिलहाल लोकसभा चुनाव के दौरान एक बुरी खबर है शिक्षकों के लिए। बने रहे हमारे साथ, जैसे ही कोई हमें और खबर मिलेगी फिर आपके साथ हाजिर रहेंगे। तब तक के लिए विदा लेंगे, नमस्कार।